हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से LearnWay चैनल पर, जिसमें आज हम लोग बात करेंगे प्रॉपर्टीज ऑफ बल्क मैटर के part ten की। यह आपका थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर का पार्ट टू है और जिन लोगों ने पार्ट वन को नहीं देखा है वो लोग जाकर जरूर देखिए, उसमें हमने हीट को कवर किया है। और इसमें आज हम लोग बात करेंगे Thermal Expansion की और calorimetry की, यानी कि स्पेसिफिक हीट और लेटेंट हीट, यानी विशिष्ट ऊष्मा और गुप्त ऊष्मा क्या होती है, और Thermal Expansion यानी कि ऊष्मीय प्रसार क्या होता है, इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। तो लेक्चर को स्टार्ट करने से पहले हम आपको कुछ रीज़न बता देना चाहते हैं जिस जिसकी वजह से ये वीडियो आने में देर हुई। तो इसके दो तीन रीज़न ये हैं कि सबसे ज़्यादा तो प्रॉब्लम आ रही है इलेक्ट्रिसिटी की, क्योंकि आपको पता है आंधी और तूफान काफ़ी चल रहे हैं, तो इसकी वजह से जो गांव देहात की इलेक्ट्रिसिटी होती है उसमें काफ़ी कटौती रहती है। सेकंड रीज़न है काफ़ी गर्मी पड़ रही है और जैसे ही लाइट की प्रॉब्लम सॉल्व हुई हमने भी आपको कम्युनिटी टैब में पोस्ट किया, लेकिन गर्मी की वजह से हमारी तबीयत ख़राब हो गई। लेकिन हमने आपको वहाँ पर पोस्ट इसलिए नहीं किया क्योंकि आप लोग कहते कि क्या बहाना मार रहे हो, ठीक है, और ऐसा ही कुछ हुआ। फिर भी हम उससे निराश नहीं हैं क्योंकि आप लोग भी वेट करते हो और हम भी आपका ही वेट करते हैं कि आप लोग आओगे और हम आपको पढ़ाएंगे। और तीसरा कारण ये है कि हमें आप लोगों से फीडबैक चाहिए, क्योंकि हम जानना चाहते हैं उस कारण को कि पैंतीस चालीस चालीस मिनट की वीडियो पर सिर्फ तीन मिनट या ढाई मिनट का एवरेज व्यू ड्यूरेशन रहता है। तो उसका कारण आज हमें जानना है और प्लीज़ comment करके ज़रूर बताइए। अगर कुछ इम्प्रूवमेंट है तो वह भी प्लीज़ बताइए। और अगर आप में से कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं या ज़्यादातर ऐसे स्टूडेंट हैं जो वीडियोस को ऑफलाइन में देखते हैं तो प्लीज़ ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, डाउनलोड करके मत देखा करिए, क्योंकि अगर आप लोग डाउनलोड करके देखोगे तो हमें कुछ भी रेवेन्यू नहीं मिलेगा, और अगर किसी को कुछ भी रेवेन्यू नहीं मिलेगा तो वह उसकी ग्रोथ रुक जाएगी, यानी कि हम जो आपके लिए सोच रहे हैं वह कभी भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो जो फ्री एजुकेशन का हम मिशन सोच रहे हैं वो इम्पॉसिबल हो जाएगा, ठीक है। तो फीडबैक आपको आज करना होगा कि ऐसा क्या कारण है कि जिसकी वजह से ये जो ढाई मिनट और तीन मिनट का जो वॉच टाइम है वह ऐसा क्यों आ रहा है, और अगर कोई और रीज़न है तो प्लीज़ वो भी बताइए। हम जानते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ बल्क मैटर काफ़ी वाइड चैप्टर है, वाइड यूनिट है, जैसे कि हमने आपको स्टार्टिंग में बताया था, तो इसकी वजह से आपको शायद बोरियत भी हो रही हो, तो आप लोग उस चीज़ को भी comment कर सकते हो। तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए LearnWay चैनल को, आप लोग जितना सपोर्ट करोगे उतना ही LearnWay आपके लिए करेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज हम लोग full concept को कवर करेंगे और यह वीडियो आपकी दो पार्ट की एक ही वीडियो है, क्योंकि हम पाँच दिन से लेक्चर नहीं ले पाए हैं, तो इसलिए हमने दो पार्ट ना करके इसको एक ही पार्ट में कवर कर लिया है। और इसके नेक्स्ट पार्ट में हम लोग करेंगे कंडक्शन ऑफ हीट। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहला पॉइंट आता है what is thermal expansion, यानी कि ऊष्मीय प्रसार क्या होता है। जैसा कि हम लोगों ने इलास्टिसिटी में पढ़ा था, इलास्टिसिटी ऑफ सॉलिड्स में, कि जब उसके ऊपर विरूपण बल यानी कि डिफॉर्मेशन यानी कि डिफॉर्मिंग फोर्स लगती है तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन में चेंज होता है, और वह कैसा होता था, या तो उसकी लेंथ में इंक्रीज होता था या डिक्रीज होता था। तो वह अलग पॉइंट है, लेकिन यह इसी की तरह है। लेकिन अब इसमें क्या नहीं लगेगी, डिफॉर्मिंग फोर्स नहीं लगेगी, इसमें लगेगी हीट। यानी कि जब आप किसी भी बॉडी को हीट करोगे तो उसमें एक्सपेंशन होगा, और उसमें जो एक्सपेंशन हुआ है वो हीट की वजह से हुआ है, तो उसे हम लोग थर्मल एक्सपेंशन बोलेंगे। तो यही आपका यहाँ पर लिखा हुआ है, on heating increase in dimension of a substance is called thermal expansion, यानी कि तापमान बढ़ाने से वस्तु की आकृति में परिवर्तन आए उसे हम ऊष्मीय प्रसार कहते हैं। और परिवर्तन को यहाँ पर आप लोग चेंज कर लीजिए, यहाँ पर एक्सपेंशन लिख लीजिए यानी कि प्रसार लिख लीजिए, क्योंकि चेंज का मतलब होता है या तो लेंथ में इंक्रीमेंट होगा या डायमेंशन में इंक्रीमेंट होगा या डिक्रीमेंट होगा। ठीक है, तो यहाँ पर डिक्रीमेंट की तो बात नहीं है, यहाँ पर है इंक्रीमेंट की बात, यानी कि एक्सपेंशन की बात। तो यहाँ पर आप लोग चेंज कर लीजिए, on heating increase in dimension, यहाँ पर परिवर्तन नहीं आएगा, increase in dimension of substance is called thermal expansion. I hope आप सभी को ये क्लियर होगा। और एक्सपेरिमेंट में पाया गया कि सभी के सभी सॉलिड एक्सपेंड करते हैं उन्हें जब हीट किया जाता है। तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है, all all solids are found to expand on heating, this is called thermal expansion of solids. तो इसे हम लोग एक्सपेंशन ऑफ सॉलिड बोलते हैं। आप में से कुछ स्टूडेंट्स के दिमाग में ये क्वेश्चन भी आ रहा होगा, क्या वुड भी एक्सपेंड होती है हीट करने पर? जी हाँ, बिल्कुल, वुड भी एक्सपेंड होती है हीट करने पर। कहने का मतलब आप लोगों ने देखा होगा जब भी कोई लकड़ी मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करती है और फिर जब वह खुली हवा में या हीट में रखी जाती है तो वह फूल जाती है, तो वह क्या है, एक एक्सपेंशन है। और वह किसकी वजह से हो रहा है, थर्मल एक्सपेंशन, यानी कि हीट की वजह से। और हीट को आप लोग इस चीज़ से क्लियर कर लीजिए, हीट आपकी फायर नहीं है, हीट क्या है, टेम्परेचर में चेंज। ठीक है, तो हीट आपकी टेम्परेचर है, यानी टेम्परेचर में वृद्धि, उसे हम लोग हीट बोलेंगे, ना कि फायर को। I hope आपको इस पॉइंट से आप सभी को ये क्लियर होगा कि सभी सॉलिड्स एक्सपेंड होते हैं हीटिंग करने पर, और इसे हम लोग थर्मल एक्सपेंशन ऑफ सॉलिड बोलते हैं। अब हम लोग बात करेंगे types of thermal expansion of solid, यानी कि ठोस के ऊष्मीय प्रसार के प्रकार। तो इसके कितने प्रकार होते हैं, इसके तीन प्रकार होते हैं। अब आप में से कुछ स्टूडेंट ये भी सोच रहे होंगे क्या लिक्विड और गैसेज में भी एक्सपेंशन होता है? जी हाँ, बिल्कुल, लिक्विड और गैसेज में भी थर्मल एक्सपेंशन होता है, जिसे हम आगे डिस्कस करेंगे। तो सॉलिड्स के जो थर्मल एक्सपेंशन होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। नंबर वन, लीनियर एक्सपेंशन, यानी कि रेखिक प्रसार। नाम से क्लियर हो रहा है कि लेंथ में जिसकी में एक्सपेंशन हो, यानी कि जिस वस्तु की लेंथ में एक्सपेंशन हो उसे हम लोग लीनियर एक्सपेंशन बोलेंगे। इसे आगे हम और डिटेल में करेंगे।
और नंबर टू है सुपरफिशियल एक्सपेंशन, सतही प्रसार, यानी कि सरफेस एरिया में जिसकी में वृद्धि हो उसे हम लोग सुपरफिशियल एक्सपेंशन बोलेंगे। And third is cubical expansion, यानी कि जिसके वॉल्यूम में एक्सपेंशन हो हीट की वजह से, उसे हम लोग क्यूबिकल एक्सपेंशन ऑफ सॉलिड्स बोलेंगे। I hope आपको समझ में आया होगा, तीन टाइप होते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे लीनियर एक्सपेंशन ऑफ सॉलिड्स। तो जिस सब्सटेंस की लेंथ में इंक्रीमेंट हो ऑन हीटिंग, उसे हम लोग लीनियर एक्सपेंशन ऑफ सॉलिड बोलेंगे। तो यही आपका यहाँ पर लिखा हुआ है, it is the increase in the length of solid on heating. Clear है? जिन ठोस में ऊष्मा देने पर उनकी लंबाई में प्रसार होता है उसे हम लोग रेखीय प्रसार बोलते हैं। यानी कि जैसे कि ये आपकी कोई बॉडी है या सब्सटेंस है, जैसे कि आपका कोई सॉलिड सब्सटेंस है और इसको आप लोगों ने हीट किया, तो ये हीट होने की वजह से तो जो इसके अंदर जो मॉलिक्यूल्स हैं उनकी स्पीड बढ़ेगी और वह वाइब्रेट करेंगे और वह एक दूसरे को एक्सपेंड करने की कोशिश करेंगे, तो उसकी वजह से जो लेंथ होगी वह इस तरीके से इनकी इंक्रीज हो जाएगी। यानी कि जो आफ्टर this जो बनेगा, या यहाँ से ले लेते हैं, जो आफ्टर में बनेगा वह कुछ थोड़ा सा लंबा हो जाएगा और सिर्फ लेंथ में इंक्रीमेंट हो उसे हम लोग लीनियर एक्सपेंशन बोलेंगे। I hope आपको क्लियर होगा। तो चेंज इन लेंथ आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा ओरिजिनल लेंथ के, यानी कि अगर ये ओरिजिनल लेंथ है तो ये क्या हो जाएगी, L plus delta L। तो जो चेंज इन लेंथ होगी वह आपकी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगी लेंथ के और चेंज इन टेम्परेचर के। यानी कि अगर इसका इनिशियल टेम्परेचर टी आई है और हीट करेंगे तो इसका टेम्परेचर बढ़ेगा जो कि हो जाएगा टी एफ। तो जो चेंज इन टेम्परेचर होगा वह क्या हो जाएगा, delta T which is equals to T F minus T I. Clear है? तो यही आप लोगों का यहाँ पर लिखा हुआ है, इसे हम लोग इरेज कर रहे हैं। Delta L is directly proportional to L and delta T. तो जो डेल्टा एल होगी वह इक्वल में आ जाएगी, जब प्रोपोर्शनलिटी साइन हटेगा तो वह होगा alpha L delta T, where alpha is the coefficient of linear expansion. Clear है? अल्फा क्या है, गुणांक है लीनियर एक्सपेंशन का, और इस अल्फा की यूनिट क्या हो जाएगी, alpha equals to delta L over L into delta T. तो एल और एल इनकी लेंथ यूनिटलेस, तो डेल्टा टी क्या है, चेंज इन टेम्परेचर, और टेम्परेचर की यूनिट क्या होती है, केल्विन या सेल्सियस। तो अल्फा की यूनिट क्या हो जाएगी, या इसको हम किस में मेजर करेंगे, सेल्सियस इनवर्स या के इनवर्स। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब आपको कुछ नोट करने की जरूरत है तो आप अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। The value of alpha depend upon the nature of material of the solid, यानी कि सॉलिड का जो मटेरियल है उसका नेचर क्या है उसके ऊपर आपका अल्फा यानी coefficient of linear expansion depend करेगा। और इसको हम लोग मेजर करेंगे सेल्सियस इनवर्स और डिग्री सेल्सियस इनवर्स और केल्विन इनवर्स में। और सेकंड नोट ये है, the value of alpha is more for ionic solid, यानी कि आयोनिक ठोस के लिए जो वैल्यू होगी अल्फा की वह ज़्यादा होगी in comparison to non ionic solid. Clear है? तो आप लोग इस पॉइंट को नोट कर लीजिए अपनी कॉपी में, ये directly exam point of view से रिलेटेड है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट है आपके सामने सेकंड, सुपरफिशियल एक्सपेंशन। तो अब आपको कुछ ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है। तो सुपरफिशियल यानी कि जिसके सरफेस एरिया में इंक्रीमेंट हो या एक्सपेंशन हो उसे हम लोग सुपरफिशियल एक्सपेंशन बोलेंगे। तो ये आपका लिखा हुआ है, it is the increase in the surface area of the solid on heating is known as superficial expansion. और delta S is directly proportional to S and delta T. Similar है अभी ये आपके तीनों एक ही तरीके से है। तो delta S is directly proportional to S and delta T. तो डेल्टा टी आपको पता है फाइनल माइनस इनिशियल, क्लियर है। और एस आपका इनिशियल सरफेस एरिया और डेल्टा एस क्या है, चेंज इन सरफेस एरिया, यानी जो फाइनल सरफेस एरिया होगा उसमें से आपको इनिशियल सरफेस एरिया को सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। क्लियर है। और प्रोपोर्शनलिटी साइन हटेगा तो क्या आ जाएगा, कांस्टेंट या कोफिशिएंट, जो कि होगा बीटा, जिसे हम लोग सुपरफिशियल एक्सपेंशन का कोफिशिएंट बोलेंगे। और इसे भी हम लोग किसमें मेजरमेंट करेंगे, डिग्री सेल्सियस इनवर्स और केल्विन इनवर्स में। तो यही नोट आपको लिखना है। The value of beta depend upon the nature of material. तो जो तीनों कोफिशिएंट हैं वह आपके नेचर ऑफ मटेरियल के ऊपर डिपेंड करेंगे और इनको मेजर किया जाएगा सेल्सियस, डिग्री सेल्सियस इनवर्स और केल्विन इनवर्स में। क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आप लोगों का क्यूबिकल एक्सपेंशन। नेम सजेस्ट कि इसके वॉल्यूम में एक्सपेंशन होगा और delta V is directly proportional to V into delta T. तो वी तो डेल्टा we क्या हो जाएगा, गामा we delta T. और गामा क्या है, कोफिशिएंट ऑफ क्यूबिकल एक्सपेंशन। तो ये आपका same nature of material of the solid के ऊपर डिपेंड करेगा और इसको हम मेजर करेंगे डिग्री सेल्सियस इनवर्स और केल्विन इनवर्स में। तो ये हमारे तीन टाइप हो जाते हैं Thermal Expansion के सॉलिड्स में। अब हम लोग बात करेंगे relation between alpha beta and gamma. Alpha beta और गामा के बीच में क्या रिलेशन है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एग्जाम में आप लोगों से पूछ सकता है। तो जो रिलेशन होगा इन तीनों के बीच में वह होगा six alpha three beta equals to two gamma. ठीक है, तो यहाँ से आप लोगों से इंडिविजुअली भी पूछ सकता है। तो six alpha equals to three beta यानी कि beta equals to two times of alpha और six alpha equals to two gamma, तो वह क्या हो जाएगा, Gamma equals to three times of alpha. तो आपको इस तरीके से इसको ध्यान रखना है, six alpha equals to three beta equals to two gamma, जिसे हम लोग और डिस्कस करेंगे क्वेश्चंस में। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है आप लोगों के सामने Thermal Expansion के कुछ एप्लीकेशन, यानी कि यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है, एप्लीकेशंस हैं ये एप्लीकेशन, यानी कि कहाँ कहाँ पर Thermal Expansion आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो नंबर वन एग्जांपल is जो आपकी रेलवे ट्रैक्स होती हैं, जैसे कि आपकी एक लाइन है तो इसके बीच में छोटा सा गैप क्यों छोड़ा जाता है, तो ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछ सकता है। तो हमेशा ये वाला गैप छोड़ा जाता है और उसका कारण ये होता है कि Thermal Expansion के लिए इन्हें स्पेस छोड़नी पड़ती है। और इसमें Thermal Expansion कैसे होता है, जैसे कि अभी गर्मी का मौसम है तो ये हीट होंगे और हीट होंगे तो एक्सपेंड होने के चांसेस हैं, लेकिन उससे ज़्यादा चांसेस कब बढ़ जाते हैं जब इसके ऊपर से ट्रेन पास होती है, तो फ्रिक्शन की वजह से हीट प्रोड्यूस होती है और गर्मी आपकी पड़ी रही है, तो दोनों कारण की वजह से इन दोनों के बीच में एक्सपेंशन होता है। और अगर ये गैप नहीं छोड़ेंगे तो ये लाइन क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी, तो इसलिए भी इसके बीच में गैप छोड़ा जाता है। अगर आप लोगों ने ये नहीं देखा तो आप लोग कभी जाइए तो देखना ज़रूर। और अगर हम लोग बात करें सेकंड एग्जाम्पल की, तो ये भी आप लोगों ने देख रखा होगा, जो आपके पुल होते हैं, ब्रिजेस, तो उनमें भी ये कुछ स्मॉल गैप छोड़ा जाता है और वह इसीलिए होता है कि उनमें भी एक्सपेंशन होता है। अगर वो एक्सपेंशन के लिए जगह नहीं छोड़ेंगे तो वह ब्रिज ब्रेक हो जाएगा। क्लियर है? तो इसलिए थोड़ा सा स्पेस छोड़ा जाता है जिससे कि वह जब एक्सपेंड हो तो कोई प्रॉब्लम ना हो। और थर्ड एग्जाम्पल ये आप लोगों ने कर रखा होगा, जब भी कोई किसी ग्लास बोतल में यानी कांच की बोतल में उसका ढक्कन या ग्लास स्टॉपर जैम हो जाता है तो उसको जब आप हीट करोगे उस बोतल को तो वह क्या हो जाएगा, एक्सपेंड होगी बोतल और जो ग्लास का स्टॉपर होगा वो आसानी से निकल जाएगा। क्लियर है? तो ये कुछ एप्लीकेशंस थे Thermal Expansion के जो कि आपको पता होने चाहिए। दो तो खास करके आपको पता होने ही चाहिए जो कि आप लोगों ने रियल लाइफ में डेली ही देखते हो। तो चलिए, ये तो थी Thermal Expansion ऑफ सॉलिड की बात। अब हम लोग बात करेंगे Thermal Expansion ऑफ लिक्विड, यानी कि तरल में प्रसार, यानी कि तरल में ऊष्मीय प्रसार। तो यहाँ पर ये गलत लिखा हुआ है, तरल में ऊष्मीय प्रसार, आप लोग इसको लिख लीजिए। और दूसरा कारण ये भी है वीडियोस का लेट आने का कि हिंदी में देरी होती है, क्योंकि हिंदी के लिए हम किसी और के ऊपर निर्भर हैं, तो वह जब करके भेजते हैं तभी आपकी वीडियो तैयार हो पाती है, तो इसलिए भी थोड़ा टाइम लग जाता है। तो प्लीज़ पेशेंस बनाए रखें, हम आपका पूरा कोर्स कराएंगे। तो एक्सपेंशन ऑफ लिक्विड क्या होता है?
तो जैसे कि आप लोगों को पता है, अगर हम लोगों को लिक्विड को हीट करना है तो उसे हमें किसी कंटेनर में डालना होगा, और अगर हम लोग किसी कंटेनर में डालेंगे तो वह कंटेनर भी क्या होगा, एक्सपेंड करेगा, और लिक्विड तो एक्सपेंड करेगा ही करेगा। तो उसकी स्टडी को हम क्या बोलेंगे, एपरेंट एक्सपेंशन, यानी कि प्रत्यक्ष प्रसार। और अगर हम लोग ये सोच लें कि जो कंटेनर है वह एक्सपेंड नहीं करेगा हीटिंग के दौरान, तो उसकी स्टडी को हम लोग बोलेंगे रियल एक्सपेंशन ऑफ लिक्विड, यानी कि वास्तविकता में लिक्विड का प्रसार, ठीक है, यानी कि तरल का प्रसार। क्योंकि हम लोग बात करने जा रहे हैं एक्सपेंशन ऑफ लिक्विड की, तो हम रियल एक्सपेंशन ऑफ लिक्विड को पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग नेग्लेक्ट करेंगे कि कंटेनर भी एक्सपेंड हो रहे हैं। क्लियर है? तो यही आप लोगों का यहाँ पर लिखा हुआ है, for heating a liquid it has to be put in some container, उसे किसी कंटेनर में पुट करना पड़ेगा, और जब लिक्विड को हीट करेंगे तो कंटेनर भी एक्सपेंड होगा क्योंकि वह सॉलिड है। तो हम यहाँ पर अज्यूम कर लेते हैं कि वह एक्सपेंड नहीं हो रहा है, तो जिसकी हम लोग स्टडी करेंगे वह क्या कहलाएगा, real expansion of the liquid. Clear है? और अगर हम बात करें एपरेंट एक्सपेंशन की, तो इन एक्चुअल प्रैक्टिस में कंटेनर एक्सपेंड होगा ही होगा, और उसकी जो हम स्टडी करेंगे तो वो आपका एपरेंट एक्सपेंशन कहलाएगा, यानी कि वास्तव में जो एक्सपेंशन होगा उसे हम लोग एपरेंट एक्सपेंशन बोलेंगे, जो कि आपका एक्चुअल प्रैक्टिस में होता है। तो जैसे कि अभी हम लोगों ने सॉलिड के कोफिशिएंट को पढ़ा, इसी तरीके से अब हम लोग लिक्विड्स के कोफिशिएंट को भी पढ़ेंगे। तो सबसे पहला है कोफिशिएंट ऑफ रियल एक्सपेंशन, जिसे हम लोग डिफाइन करते हैं coefficient of real expansion of a liquid as the real increase in volume, यानी कि वॉल्यूम में इंक्रीज होना, of the liquid per unit original volume per degree centigrade rise in temperature. It is represented by gamma R. क्योंकि ये रियल एक्सपेंशन है तो इसलिए हम आर से डिनोट कर रहे हैं। तो गामा आर क्या हो जाएगा, रियल इंक्रीज इन वॉल्यूम, तो रियल इंक्रीज इन वॉल्यूम यहाँ पर आपका आ जाएगा, अपॉन में आएगा original volume into degree Celsius, यानी कि डेल्टा टी। तो यही आप लोगों का यहाँ पर लिखा हुआ है, gamma R equals to real increase in volume over original volume into rise in temperature. तो रियल इंक्रीज इन वॉल्यूम क्या होगा, final volume minus initial volume. Clear है? जब भी हम लोग बात करेंगे इंक्रीज की तो वह क्या ऐसे निकालते हैं हम लोग, फाइनल माइनस इनिशियल, तभी तो हमें पता चलेगा इंक्रीज क्या हुआ है। क्लियर है? और इसी तरीके से आप लोगों का होता है कोफिशिएंट ऑफ एपरेंट एक्सपेंशन। तो यहाँ पर ऊष्मा क्या है ये गलत लिखा हुआ है, इसको इग्नोर कर दीजिएगा। गुणांक के कोफिशिएंट का मतलब और एपरेंट का मतलब वास्तविक एक्सपेंशन। तो जैसे कि हम लोगों को पता है एपरेंट एक्सपेंशन क्या होता है, और इसके एक्सपेंशन के कोफिशिएंट को हम लोग गामा इसे डिनोट करते हैं। तो वही सेम डेफिनेशन है, बस apparent increase in volume of the liquid per unit original volume per degree centigrade rise in temperature is called coefficient of apparent expansion. तो ये सभी हम पॉइंट क्यों पढ़ रहे हैं? ये सभी पॉइंट हम इसलिए पढ़ रहे हैं कि जितने भी कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन बनाए एक भी नहीं छूटे, तो इसीलिए ये आपको सारे कोफिशिएंट पता होने चाहिए। तो यही आपका यहाँ पर लिखा हुआ है, Y gamma A equals to apparent increase in volume over original volume into rise in temperature. तो ये तो थी एक्सपेंशन ऑफ लिक्विड की बात। और यहाँ पर आपको एक चीज़ नोट करनी होगी, वाटर यहाँ पर एक्सेप्शनल केस है, यानी कि जब आप लोग वाटर को हीट करोगे तो उसका वॉल्यूम डिक्रीज होगा, ना कि इंक्रीज। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा, वाटर आपका एक एक्सेप्शनल केस है यहाँ पर। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करेंगे Thermal Expansion of gases, यानी कि गैसों का ऊष्मीय प्रसार क्या होता है। तो यहाँ पर हम लोग दो कोफिशिएंट की बात करेंगे। तो जैसे कि पता है ऊष्मीय प्रसार क्या है, गैसेस को हीट करने पर वो एक्सपेंड करती हैं। और इसका रियल एग्जाम्पल आप लोगों ने देखा होगा, जो बैलून होता है जो आप लोग बर्थडे पर फोड़ते हो तो क्या करते हो आप लोग, कैंडल को उसके नीचे ले जाते हो और वह क्या होता है, हीट हो रहा होता है। और हीट होने की वजह से जैसा कि आपको पता है जो बाहर की लेयर है वह सॉलिड है, और वह सॉलिड है तो क्या करेगी, एक्सपेंड होगी, लेकिन वह अपनी इलास्टिक लिमिट से बाहर चली जाएगी, और इलास्टिक लिमिट से बाहर चली जाएगी तो वह फ्रैक्चर पॉइंट पे पहुंच जाएगी, यानी कि फ्रैक्चर हो जाएगी या ब्लास्ट हो जाएगी। और जो अंदर उसके क्या है, एयर है, और एयर का क्या है होता है, प्रेशर। तो जब आप लोग उसे हीट करोगे तो उसका प्रेशर बढ़ेगा, और प्रेशर बढ़ेगा तो वह भी क्या करेगा, एक्सपेंड हो रहा है, तो इसलिए जो बैलून होता है वह ब्लास्ट हो जाता है। तो इस तरीके से आप लोग रिलेट कर सकते हो Thermal Expansion of gases को, क्योंकि जितना आप लोग अपनी रियल लाइफ से रिलेट करोगे उतना ही आपको फिजिक्स समझना आसान हो जाएगी। रटने की कोशिश नहीं करनी है, सिर्फ समझने की कोशिश करनी है। तो दो टाइप के होते हैं, नंबर वन प्रेशर जो कि अभी हमने आपको एग्जाम्पल के तौर पे बताया, और वॉल्यूम, और नंबर टू वॉल्यूम कोफिशिएंट, जो कि जो बाहर की लेयर थी जिसका वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा था, लेकिन वह अपनी इलास्टिक लिमिट से बाहर चला जाता है, इसलिए वह फट जाता है। तो चलिए एक एक करके इनको डिस्कस करते हैं। नंबर वन प्रेशर कोफिशिएंट क्या होता है, जिसे हम गामा पी से डिनोट करते हैं। तो ये क्या होता है, increase in pressure per unit pressure per unit degree rise of temperature at constant volume. यानी कि प्रेशर कोफिशिएंट है तो वॉल्यूम आपका कांस्टेंट रहेगा, प्रेशर में इंक्रीमेंट रहेगा, और per unit pressure per unit degree के लिए जो होगा उसे हम लोग प्रेशर कोफिशिएंट बोलेंगे या गामा पी। और गामा पी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, P T minus P zero over P zero into T. तो टी क्या है, टेम्परेचर, पी टी क्या है, change in pressure after temperature, यानी कि इंक्रीज इन टेम्परेचर, और ये क्या हो जाएगा इनिशियल स्टेट में प्रेशर। क्लियर है, तो वह यही है, तो ये यही है increase in pressure per unit original pressure into temperature.
तो जो अभी आप लोग पढ़ते हुए आ रहे थे लिक्विड के लिए सेम वही फॉर्मूला है। और यहाँ से आप लोग पी टी की वैल्यू भी निकाल सकते हो, जो कि हो जाएगी gamma P into P zero into T, और ये आप लोगों का इधर आएगा तो ये प्लस हो जाएगा पी ओ पी जीरो। तो यहाँ से पी जीरो कॉमन ले लीजिए और ये हमने कॉमन लिया तो ये कितना हो जाएगा Y P plus Y P T plus one या one plus T Y P या वाई पी टी। क्लियर है। तो इस तरीके से आप लोग चेंज इन प्रेशर या इंक्रीज इन प्रेशर निकाल सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करेंगे वॉल्यूम कोफिशिएंट की, जिसमें आप लोगों का प्रेशर कांस्टेंट होगा और increase in volume per unit volume per unit degree rise of temperature रहेगा। तो वही सेम है। तो gamma V equals to V T minus V initial या V zero over V zero into T. तो यहाँ से भी आप लोग वी टी की वैल्यू निकाल सकते हो। तो वी टी क्या हो जाएगा, सिंपल सा V zero into one plus gamma V into T. Clear है। तो ये आपके वॉल्यूम कोफिशिएंट होगा। तो थर्मल एक्सपेंशन ऑफ गैसेज में सिर्फ हमें इतना ही पढ़ना होगा। और अब हम लोग बात करेंगे effect of temperature on density of solid and liquid, यानी कि सॉलिड और लिक्विड की घनत्व पर तापमान के बढ़ने से या घटने से क्या प्रभाव पड़ेगा। तो लिख लीजिए आप लोग इसको, डेंसिटी ऑफ अ लिक्विड और solid decrease with rise in temperature, यानी कि टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ जो डेंसिटी होगी लिक्विड की या सॉलिड की वह डिक्रीज होगी। कैसे, इसे हम लोग प्रूव कर सकते हैं। जैसा कि आप लोगों को पता है, जब हम लोग हीट दे रहे हैं यानी टेम्परेचर उसका बढ़ा रहे हैं तो उसका एक्सपेंशन हो रहा है, यानी एक्सपेंशन हो रहा है तो वॉल्यूम बढ़ रहा है। और we know that घनत्व क्या होता है, density equals to mass per unit volume, यानी कि द्रव्यमान अपॉन में आयतन। तो mass per unit volume, volume आपका इंक्रीज होगा तो डेंसिटी क्या होगी, डिक्रीज होगी। लेकिन वाटर के लिए एक्सेप्शनल केस है, ठीक है। तो आप लोग इस पॉइंट को नोट करके रखिए। तो ये तो था हम लोगों का थर्मल एक्सपेंशन के बारे में। अब हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट चैप्टर, जो कि है आपका कैलोरीमेट्री। और कैलोरीमेट्री को स्टडी करने से पहले हम लोग कुछ हीट के बारे में पढ़ेंगे, जो कि होती है आप लोगों की स्पेसिफिक हीट, यानी कि विशिष्ट ऊष्मा। यह क्या होती है, यह आपकी वह ऊष्मा होती है जब आपको किसी एक ग्राम सब्सटेंस का एक डिग्री सेल्सियस आपको अगर बढ़ाना है तो उस समय उसको कितनी हीट आप लोगों ने दी, उसे हम लोग स्पेसिफिक हीट बोलते हैं। तो ये आपका यहाँ पर लिखा हुआ है, it is the amount of heat required to raise the temperature of unit mass, या वन ग्राम मास आप लोग लिख सकते हो, या वन किलोग्राम मास आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो, through unit degree. Unit degree यानी कि वन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। Unit degree is called the specific heat. Okay, तो I hope आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझ में आ गया होगा स्पेसिफिक हीट क्या होती है। जितनी हीट रिक्वायर्ड होती है किसी भी एक ग्राम सब्सटेंस का तापमान एक डिग्री सेल्सियस से बढ़ाने में, उसे हम लोग विशिष्ट ऊष्मा या स्पेसिफिक हीट बोलते हैं। तो ये तो थी इसकी डेफिनेशन, और न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से जो इसका फॉर्मूला बनेगा वह बनेगा C equals to Q over M into delta T. Q आपकी हीट है जिसकी यूनिट कैलोरी या जूल होती है, मास की किलोग्राम या ग्राम होती है, और टेम्परेचर की डिग्री सेल्सियस होती है, डिग्री सेल्सियस या केल्विन इनवर्स होती है। तो इससे जो इसकी यूनिट आएगी वह क्या आ जाएगी, joule per kilogram per degree centigrade. तो यही यहाँ पर आपकी यूनिट लिखी हुई है, calorie per gram degree Celsius या joule per gram degree Celsius. Clear है? तो कुछ नोट हैं जो आप लोगों को नोट करने होंगे अपनी कॉपी में, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो पहला नोट है, specific heat of substance depend upon the state of substance, यानी कि जो विशिष्ट ऊष्मा है वह पदार्थ की स्टेट के ऊपर डिपेंड करती है, यानी कि वह सॉलिड है या लिक्विड है या गैस है। तो स्पेसिफिक हीट सॉलिड के लिए अलग होगी, लिक्विड के लिए अलग होगी और गैस के लिए अलग होगी। जैसे कि आप सभी को पता है वाटर तीनों स्टेट में पाया जाता है, सॉलिड, लिक्विड और गैस। सॉलिड में आइस, तो उस समय उसकी स्पेसिफिक हीट कुछ और होगी, यानी कि उसका टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जो हीट दी जाएगी वह कुछ और, लिक्विड का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जो हीट दी जाएगी वह कुछ और होगी, जिसे हम स्पेसिफिक हीट बोलेंगे, और गैस की हीट बढ़ाने के लिए जो हीट दी जाएगी वह आपकी अलग होगी। क्लियर है? तो यहाँ से आप लोग इसको एक तरीके से और लिख सकते हो, Q equals to M C delta T. ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है न्यूमेरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है आपके सामने, greater the mass of substance larger is the amount of heat required to raise its temperature. यानी कि जितना ज़्यादा मास होगा सब्सटेंस का उतनी ही आपको ज़्यादा हीट प्रोवाइड करनी पड़ेगी किसी भी बॉडी को। तो ये बहुत ही सिंपल है, जैसे कि आपको पता है जितना ज़्यादा भारी थैला होगा उतनी ही ज़्यादा हमारी एनर्जी खर्च होगी, और जितनी ही अच्छी अपनी पोस्ट होगी उतनी ही मेहनत आपको करनी पड़ेगी। क्लियर है? थर्ड पॉइंट है, greater the increase in temperature large is the amount of heat required. यानी कि जितना टेम्परेचर बढ़ने में हीट लगेगी उतनी ही आपको हीट की ज़रूरत पड़ेगी, उतनी ही ज़्यादा अमाउंट में आपको हीट देनी पड़ेगी। तो ये तो ही जनरल स्पेसिफिक हीट की बात। अब हम लोग बात करेंगे गैसेस के लिए, यानी गैस की विशिष्ट ऊष्मा। स्पेसिफिक हीट ऑफ गैस आपकी टू टाइप्स में होती है। Number one for constant volume, यानी कि कांस्टेंट वॉल्यूम के लिए और कांस्टेंट प्रेशर के लिए। तो कांस्टेंट वॉल्यूम में आपका वॉल्यूम कांस्टेंट रखा जाएगा, तो उस समय जो आपकी स्पेसिफिक हीट होगी वह हो जाएगी C V equals to delta Q over M delta T. तो वही सेम है, यहाँ पर सिर्फ आपको सी वी लिखना है और सी आपका स्मॉल लेटर है, तो जिसे हम लोग सी वी बोलते हैं, जो कि हमने गैस इक्वेशन में यानी थर्मोडायनामिक्स में काफ़ी यूज़ किया है। और specific heat at constant pressure, जिसमें आपका प्रेशर कांस्टेंट होगा तो वह आपकी सी पी कहलाएगी, और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसके रिगार्डिंग, और वह कि ये है कि जो स्पेसिफिक हीट होगी कांस्टेंट प्रेशर के लिए वह आपकी ज़्यादा होगी in comparison to constant volume से, यानी C P is always greater than C V। ठीक है, तो आप लोग इस पॉइंट को नोट कर लीजिए, यह आप लोगों से M C Q में पूछ सकता है। और सेकंड पॉइंट जो कि है आपका मेयर्स रिलेशन, और मेयर्स रिलेशन क्या होता है, C P minus C V equals to R. R क्या है, gas constant, universal gas constant. तो यही आपका यहाँ पर लिखा हुआ है, C P and C V are related to each other according to the relation C P minus C V equals to R. यहाँ पर स्मॉल कर लीजिए, ये सभी स्मॉल में है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करेंगे लेटेंट हीट के बारे में, यानी कि गुप्त ऊष्मा के बारे में। तो नाम से क्लियर हो रहा है गुप्त ऊष्मा, यानी कि ऐसी हीट जिसका पता ही ना चले। तो हिंदी में तो ये क्लियर होगा, लेकिन इंग्लिश में क्या बताएंगे हम लोग, ऐसी हीट जो कि किसी भी बॉडी की स्टेट को चेंज कर दे, यानी किसी सब्सटेंस, बॉडी ना बोलकर सब्सटेंस बोलेंगे, किसी सब्सटेंस का स्टेट को चेंज कर दे उसे हम लोग लेटेंट हीट बोलेंगे। यानी उस समय जो हमने हीट प्रोवाइड की उसे हम लोग लेटेंट हीट बोलेंगे। तो यही आप लोगों का यहाँ पर लिखा हुआ है, एट अ कांस्टेंट टेम्परेचर, यानी कि तापमान आपका क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा जब उसकी स्टेट चेंज हो रही होगी। यानी कि जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा वाटर आपका हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे बॉयल होता है, तो ये आपका वाटर बॉयल हो रहा है और अब आप इसमें लगातार हीट दे रहे हो तो इसका जो टेम्परेचर है वह अभी भी हंड्रेड डिग्री सेल्सियस रहेगा। और वह कब तक रहेगा, जब तक ये पूरा वाटर गैस में कन्वर्ट नहीं हो जाता। तो एट अ कांस्टेंट टेम्परेचर इसलिए बोला गया है, तापमान नहीं बढ़ेगा, इसकी सिर्फ स्टेट चेंज होने में जो हीट लगेगी उसे हम लेटेंट हीट ऑफ सब्सटेंस बोलेंगे। The amount of heat taken by one gram of substance to change its state is called latent heat of a substance. I hope बहुत ही क्लियर हो रहा होगा आपको। तो इसे हम लोग एल से डिनोट करते हैं और इसकी जो यूनिट है वह कैलोरी पर ग्राम होगी या जूल पर किलोग्राम होगी। तो चलिए अब हम लोग देखेंगे टाइप्स ऑफ लेटेंट हीट, यानी कि गुप्त ऊष्मा के क्या प्रकार हैं, यानी गुप्त ऊष्मा के कितने प्रकार हैं। तो ये भी आपकी दो टाइप की होती है। Number one latent heat of fusion, यानी कि विलयन की गुप्त ऊष्मा। ये क्या होती है, जब आप लोग आइस को हीट करते हो तो वह वाटर में कन्वर्ट होती है, उसे हम लोग तो उस समय जो हीट प्रोवाइड की जाती है उसे हम लोग लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन बोलते हैं। और सेकंड होती है आप लोगों की लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन, यानी कि वाटर को जब आप लोगों ने हीट किया और वाटर से वह गैस स्टेट में कन्वर्ट हुई, उसे हम लोग लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन बोलते हैं। क्लियर है? तो यही आप लोगों का यहाँ पर लिखा हुआ है latent heat of fusion. At a constant temperature, the amount of heat taken by one gram of substance to change its state from solid to liquid is called latent heat of fusion. Solid यानी कि आइस से लिक्विड में ये कन्वर्ट हो गई, तो उस समय जो हमने हीट इसको प्रोवाइड की थी वह क्या थी, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। और स्पेसिफिक हीट से इसको कंफ्यूज मत कीजिएगा, स्पेसिफिक हीट सेम स्टेट में रहती है। जैसे कि ये आपका वाटर है, अब आप इसको हीट कर रहे हो और इसका टेम्परेचर पंद्रह डिग्री सेल्सियस है और आपने इसका टेम्परेचर सोलह डिग्री सेल्सियस कर दिया, तो आपने इस टेम्परेचर को यहाँ से यहाँ बढ़ाने में जितनी हीट दी उससे हम लोग स्पेसिफिक हीट बोलेंगे। क्लियर है, किसी को कोई डाउट नहीं? तो नोट लिख लीजिए, latent heat of fusion of ice is eighty calorie per gram. तो ये आपको काफ़ी मदद करेगा न्यूमेरिकल को सॉल्व करने में, ये आपको याद होना चाहिए। अगर नहीं है तो आप लोग इसको निकाल सकते हो। eighty calorie per gram latent heat of fusion होती है आइस की। आगे बात करेंगे लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। तो जैसे कि हमने आपको बताया कांस्टेंट टेम्परेचर पर जो हीट रिक्वायर्ड होगी एक ग्राम सब्सटेंस को चेंज करने में लिक्विड से वेपर में, यानी कि वाटर से आपको गैस में बनाने में जितनी हीट आपको देनी पड़ेगी कांस्टेंट टेम्परेचर पर, वह आपकी लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन बोली जाएगी। टेम्परेचर क्यों कांस्टेंट है ये तो आपको समझ में आ गया होगा। और लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन यानी कि वाष्पीकरण की गुप्त ऊष्मा जो वाटर के लिए होगी वह होगी five three six calorie per gram. आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग बात करेंगे कैलोरीमेट्री की। तो जो अभी हमने दो हीट पढ़ी, स्पेसिफिक हीट और लेटेंट हीट, तो इसी के जो मेजरमेंट में जो टूल का यूज़ किया जाता है उसे हम लोग कैलोरीमीटर बोलते हैं और उसकी स्टडी को हम लोग कैलोरीमेट्री बोलते हैं। क्लियर है? तो यही आपका यहाँ पर लिखा हुआ। और इसमें जो मेथड यूज़ किया जाता है वो होता है मेथड ऑफ मिक्सचर, जो कि क्या होता है उसे अभी हम आगे डिस्कस करेंगे। Calorimetry is one of the method for determination of specific heat या latent heat of a substance. समझ में आ गया, ये डिटर्मिनेशन का मेथड है, यानी कि मापने का एक मेथड है, तरीका है। और इसमें हम लोग कैलोरीमीटर को यूज करते हैं, जिसमें सिलेंड्रिकल जो कि एक सिलेंड्रिकल बीसल होता है, कॉपर की सिलेंड्रिकल बीसल होती है, और इसमें स्टील होता है। स्टील क्या होता है, जैसे कि आप लोगों ने रई देखी है, स्टील आप लोगों को कुछ इसी तरीके से होता है। और तो ये आपका कैलोरीमीटर होता है जो कि लेटेंट हीट या स्पेसिफिक हीट को डिटरमाइन करने में काम आता है। और अगर हम लोग बात करें जिस मेथड का यूज करके हम लोग पता लगाते हैं तो वह होता है मेथड ऑफ मिक्सचर। तो आपको मिक्सचर के बारे में एक पॉइंट नोट करना होगा, जो आपका मिक्सचर होता है वह दो सब्सटेंस से मिलकर बना होगा, यानी कि एक का टेम्परेचर कुछ है जैसे कि एक्स डिग्री सेल्सियस, एक का है वाई डिग्री सेल्सियस, और अब हमने इसको बना दिया एक्स वाई डिग्री सेल्सियस, तो इसका टेम्परेचर कम है, इसका ज़्यादा है, तो जो ये होगा यानी जो मिक्सचर होगा इसका टेम्परेचर इससे ज़्यादा होगा, जाहिर सी बात है, लेकिन इससे क्या होगा, कम होगा, क्योंकि इन दोनों में एक्स और वाई में दोनों में इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो गया है। क्लियर है? तो इसी मेथड का यूज करके हम लोग पता लगाते हैं किस सब्सटेंस में कितनी स्पेसिफिक हीट गई और कितनी लेटेंट हीट गई।
अगर हम लोग ये अज्यूम कर रहे हैं कि there is no stray loss of heat, यानी कि अगर हीट का कुछ भी लॉस नहीं हो रहा है, तो according to the principle of mixture heat lost equals to heat gain, यानी कि क्षतीय ऊष्मा आपकी बराबर होगी जितनी ऊष्मा गेन की है। तो जो कैलोरीमीटर होता है वह आपका इस प्रिंसिपल पर बना होता है। कैलोरीमीटर में आपका थर्मामीटर भी होता है जिससे हम लोग टेम्परेचर का मेजरमेंट करते हैं, और कैलोरीमीटर आपकी पूरी एक डिवाइस है जो कि अरेंजमेंट है इन सभी चीज़ का, जिसमें आपका थर्मामीटर होगा, स्टिर होगी और बहुत सारे सब्सटेंस होंगे। I hope आप सभी को ये सारे पॉइंट्स क्लियर हुए होंगे, और अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो please comment करके ज़रूर बताइए। और आपका एक comment भी आया था जो कि काफ़ी अच्छा लगा कि डाउट क्लास के लिए वो बोल रहे थे, अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप लोग LearnWay online test app में जो इस तरीके की जो बटन है, एरर बटन या आई बटन बोल लीजिए, इस पर क्लिक करके आप लोग अपनी क्वेरीज को हमारी आईडी पर सेंड कर सकते हो। उसमें अटैच स्क्रीनशॉट का ऑप्शन है जिसकी मैक्सिमम फाइल साइज हो सकता है टेन एम बी, यानी दस एम बी से नीचे के आपके जितने फ़ोटो हैं एक बार में आप लोग हमें सेंड कर सकते हो। क्लियर है? तो उसे हम लोग डाउट क्लास में क्लियर कर लेंगे अगर आप लोग डाउट भेजने में इंटरेस्टेड हो तो। आप लोग जितना हमें सपोर्ट करोगे हम उतना ही आपके लिए करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अब हम लोग करने जा रहे हैं क्वेश्चंस को, तो जिन लोगों ने यहाँ तक देखा है please comment करके ज़रूर बताइए, जिससे कि हमें ये पता चल सके कि कौन कौन लोग इसको देख रहे हैं। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, a small gap is left between two railway track because, यानी जो स्मॉल गैप छोड़ा जाता है दो रेलवे ट्रैक्स में वह क्यों होता है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, जल्दी से comment कीजिए लाइव चैट में। तो जो लोग option number D it provide a space of thermal expansion for a track को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर राइट है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है जिसे हम भी हम लोग कॉन्सेप्ट में डिस्कस कर चुके हैं। सारे क्वेश्चन ही आपके कॉन्सेप्ट में डिस्कस हो चुके होंगे, कुछ ही क्वेश्चन होंगे जो कि आपको थोड़े से एक्सप्लेन करने पड़ेंगे। तो जल्दी जल्दी से क्वेश्चंस को करेंगे। सेकंड क्वेश्चन है, if beta be the coefficient of superficial expansion of a metal then coefficient of its cubical expansion will be, यानी कि अगर बीटा आपका सुपरफिशियल एक्सपेंशन का कोफिशिएंट है तो जो कोफिशिएंट होगा क्यूबिकल एक्सपेंशन के लिए वह क्या होगा, किसके बराबर होगा। तो जो लोग option number C three beta by two को चुनना है उन सभी का आंसर राइट है। जैसे जैसे कि आप सभी को पता है six alpha equals to three beta equals to two gamma. तो यहाँ पर आप लोगों से बीटा और गामा के बीच में बात हो रही है, तो गामा इक्वल्स टू क्या हो जाएगा थ्री बाई टू बीटा, यानी ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number three, expansion in the rod due to heating does not depend upon its, यानी कि रॉड में, यानी ये आपकी कोई रॉड है तो ये इसका एक्सपेंशन यानी विस्तार इसका किसके ऊपर निर्भर नहीं करता है।
तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, अगर आप लोगों ने फॉर्मूले का यूज करके किया है तो आप पे आसानी से हो गया होगा। तो जो लोग ऑप्शन नंबर बी सॉलिडनेस और हॉलोनेस को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर राइट है। रॉड का एक्सपेंशन या प्रसार सॉलिडनेस या और हॉलोनेस के ऊपर डिपेंड नहीं करता, यानी कि अगर आपका जो रॉड है वह सॉलिड है यानी ठोस है या हॉलो है, वह उसके ऊपर डिपेंड नहीं करता है। जैसे कि हम लोगों ने देखा delta L is directly proportional to L into delta T, तो टेम्परेचर पर डिपेंड कर रहा है, इनिशियल लेंथ पर डिपेंड कर रहा है और मटेरियल ऑफ रॉड पे भी डिपेंड करता है आप लोगों का जो अल्फा होता है। तो इसलिए जो एक्सपेंशन होगा वह आपका डिपेंड नहीं करेगा सॉलिडनेस और हॉलोनेस पर। यहाँ पर आप लोग अल्फा ले लीजिए, बीटा ले लीजिए या गामा ले लीजिए, तीनों आपके नेचर ऑफ मटेरियल पर डिपेंड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number four, relation among alpha is to beta is to gamma किसके बराबर होगा? तो जल्दी से comment कीजिए, अल्फा बीटा एंड गामा नहीं लिखना है, alpha is to beta is to gamma के बीच में क्या रिलेशन होगा? तो जिन लोगों से हुआ अच्छी बात है, जिन लोगों से नहीं हो रहा है कंफ्यूज हो गए हैं वो लोग देख लीजिए, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। जैसे कि आपको पता है six alpha equals to three beta equals to two gamma, तो alpha is to beta is to gamma किसके बराबर हो जाएगा? सिक्स से डिवाइड दे दीजिए तो ये कितना हो जाएगा one is to two is to, नीचे वाले की बात कर रहे हैं, नीचे one is to two is to three, तो यानी कि ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको थोड़ा सा मैनिपुलेशन करना आना चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number five, S I unit of universal gas constant is, यानी कि आपसे आर की एस आई यूनिट पूछी गई है। तो जो लोग option number B joule per mole per kelvin को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर राइट है। जैसे कि आप सभी को पता है आर आपका यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, किसके लिए? गैस के लिए। तो जैसे कि अभी हम लोगों ने इसी लेक्चर में देखा C P minus C V equals to R होता है, यानी कि निकल के तो यहाँ से स्पेसिफिक हीट ही आएगी, यानी कि सी, और सी की जो यूनिट होती है वह क्या होती है? जूल पर मोल, अगर गैस है तो मोल आ जाएगा, और केल्विन आप लोग यहाँ पर कर लीजिए, तो जूल पर मोल केल्विन आपकी ऐसा यूनिट होगी। और यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की काफ़ी यूनिट होती हैं, तो यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की एक यूनिट ये भी होती है litre A T M per kelvin per mole, और ए टी एम को हम लोग बार से भी डिनोट कर सकते हैं, तो litre per litre into bar per kelvin per mole. Number four pascal metre cube per kelvin mole. Number पाँच litre into torr केल्विन इनवर्स या पर केल्विन पर मोल। और number six calorie per kelvin per mole, जो कि अभी हम लोगों ने देखा joule per mole per kelvin. ठीक है, तो इस तरीके से ये छः यूनिट में से या पांच यूनिट में से कोई सी भी आपकी यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट की यूनिट हो सकती है। तो आप लोग इन्हें अपनी कॉपी में नोट कीजिए और इनमें से कोई भी एक ऑप्शन अगर आपको मैच मिलता है तो आपको वही करके आना होगा, गलती करने के कोई चांसेस नहीं है। और यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट का हर बार एक ना एक क्वेश्चन जरूर आता है, या तो यूनिट पूछता है या डायमेंशनल फॉर्मूला पूछता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number six, a hole is there in a metal plate, upon heating the plate the diameter of hole would be. यानी कि एक मेटल की प्लेट है जिसके बीच में या जिसमें होल है, तो अगर आप लोग इसे हीट करोगे तो इसका जो डायमीटर का होल है वह क्या करेगा, यानी कि व्यास जो है वह बढ़ेगा या घटेगा। तो जो लोग ऑप्शन नंबर ए इंक्रीजेस को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर राइट है। यहाँ पर हम लोग जैसे कि आप सभी को पता है हीट करने पर Thermal Expansion होता है और ये मेटल प्लेट है यानी सॉलिड है तो सॉलिड भी एक्सपेंड होगा। और जब आप लोग इसे यहाँ से हीट कर रहे हो तो ये समझ लीजिए यहाँ पर गैस भरी हुई है और गैस भी क्या करेगी, एक्सपेंड होगी, तो इसकी वजह से ये क्या हो जाएगा इस तरीके से और इसका डायमीटर इंक्रीज करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number seven, expansion during heating occur only in solid, यानी कि सिर्फ सॉलिड में पाई जाती है यानी ठोस में पाई जाती है। Increase the weight of material, यानी कि जो भार होता है मटेरियल का उसको बढ़ा देती है। Generally decrease the density of material, यानी कि डेंसिटी घटा देती है, यानी घनत्व तो घट जाता है एक्सपेंशन होने के दौरान। And option number D occur at the same rate for all liquid and solid, यानी कि सॉलिड और लिक्विड में दोनों में सेम होता है। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, तो किसी का गलत नहीं होना चाहिए। तो जो लोग option number C generally decrease the density of material को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर राइट है। ये सिर्फ सॉलिड में नहीं होता, ये आपका लिक्विड्स में भी होता है, गैस में भी होता है और यह वेट को नहीं इंक्रीज करता है और ये सेम रेट से नहीं होता लिक्विड और सॉलिड में। क्लियर है, तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट होगा। जैसे कि आप लोग इसे इस तरीके से भी निकाल सकते हो, density equals to mass per unit volume, volume आपका इंक्रीज होगा तो डेंसिटी डिक्रीज होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number eight, when water is heated from zero degree Celsius to four degree Celsius its volume increases, decreases, does not change, first decrease and then decrease. ये क्वेश्चन जिसने भी कर लिया वो समझ लीजिए उसका कॉन्सेप्ट पूरी तरीके से क्लियर है। सोच समझ के आंसर दीजिएगा।
तो जो लोग ऑप्शन नंबर ए इंक्रीजेस को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर रॉन्ग है। यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी डिक्रीजेस। जैसा कि आप सभी को पता है वाटर की जो डेंसिटी होती है मैक्सिमम होती है एट फोर डिग्री सेल्सियस, और हमने आपको स्टार्टिंग में भी बताया वाटर एक्सेप्शनल केस है और इसका जो वॉल्यूम होगा वह क्या होगा, फिर डिक्रीज होगा। डेंसिटी आपकी मैक्सिमम वाटर की फोर डिग्री सेल्सियस पे होती है, तो वॉल्यूम आपका क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number nine, four two zero zero joule of work is required for, यानी कि इतने जूल का वर्क हमें किसके लिए करना होगा यदि कि दस ग्राम सब्सटेंस का अगर हमें टेम्परेचर दस डिग्री सेल्सियस से बढ़ाना है उसके लिए, सौ ग्राम सब्सटेंस का यानी कि वाटर का दस डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर बढ़ाना है उसके लिए, एक किलोग्राम वाटर का दस डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ाना है उसके लिए, या दस ग्राम वाटर का दस डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर बढ़ाना है उसके लिए ये वर्क करना होगा। तो जल्दी से comment कीजिए लाइव चैट में। तो जिन लोगों से हुआ अच्छी बात है, जिन लोगों से नहीं हो रहा है वो लोग देख लीजिए, और जिन लोगों ने ऑप्शन नंबर सी को चुना है वो गलत है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। किस तरीके से, जैसे कि आप सभी को पता है फोर पॉइंट टू जूल या कैलोरी हीट रिक्वायर्ड होती है वन ग्राम वाटर का वन डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर बढ़ाने में। तो यहाँ पर जो टेम्परेचर बढ़ रहा है तो ये फोर पॉइंट टू है और ये फोर टू जीरो जीरो हो रहा है, यानी कि इसमें हमें वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना होगा। अगर आप लोग डायरेक्टली वन किलोग्राम ले लेते हो तो वन डिग्री सेल्सियस यहाँ पर होना चाहिए था, जो कि किसी भी ऑप्शन में नहीं है, टेन डिग्री सेल्सियस है। तो हमें क्या करना होगा, एक किलोग्राम ना लेकर हंड्रेड ग्राम लेना होगा और टेन डिग्री सेल्सियस यहाँ पर लेना होगा। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। तो बयालीस सौ जूल आपको वर्क करना पड़ेगा हंड्रेड ग्राम वाटर का टेम्परेचर टेन डिग्री सेल्सियस से राइज कराने के लिए। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number ten, which of the following will expand the most for same rise in temperature, यानी कि इनमें से कौन सा एक ज़्यादा एक्सपेंड करेगा अगर सेम टेम्परेचर बढ़ाया जाता है। तो जो लोग option number D all will expand same को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर रॉन्ग है, क्योंकि सॉलिड एक्सपेंड करते हैं लेकिन वह नेचर ऑफ मटेरियल के ऊपर डिपेंड करता है। तो ग्लास आपका दूसरा सॉलिड है, एल्यूमिनियम आपका मेटेलिक सॉलिड है, तो जो एल्यूमिनियम है वो आपका मेटल है और वो ज़्यादा एक्सपेंड करेगा सेम टेम्परेचर पर। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number eleven, which of the following is a poor conductor of heat, यानी कि इनमें से कौन सा हीट का या ऊष्मा का निर्बल चालक है, चालक या सुचालक आप लोग लिख सकते हो।
तो जो लोग ऑप्शन नंबर डी एयर को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर राइट है। कॉपर आपका काफ़ी अच्छा कंडक्टर होता है, कॉन्क्रीट भी होता है, मरकरी भी होता है, लेकिन एयर में सबसे कम आपका कंडक्शन होता है हीट का। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number twelve, which of the following undergo sublimation, यानी कि सब्लिमेशन में इनमें से कौन सा जाएगा, और इसको हम डिस्कस करेंगे सब्लिमेशन क्या होता है और डिसब्लिमेशन क्या होता है या डिपोजिशन क्या होता है। और सब्लिमेशन को हम लोग बोलते हैं ऊर्ध्वपातक, तो आप लोग देख सकते हो सब्लिमेशन को हम ये बोलते हैं। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा option number C, both A and B. तो ये दोनों सब्लिमेशन के अंदर जाएंगे। और सब्लिमेशन क्या होता है सबसे पहले आपको ये सब पता होना चाहिए। सब्लिमेशन होता है आप लोगों का सॉलिड स्टेट से सीधे गैस में चले जाना, यानी कि लिक्विड स्टेट को छोड़कर लिक्विड स्टेट में नहीं जाना, और गैसेस से डायरेक्ट सॉलिड में आ जाना, इसे हम लोग डिपोजिशन या डीसब्लिमेशन बोलते हैं। और ये आप लोगों का सब्लिमेशन। अब आपको ये समझ में आ चुका है सब्लिमेशन क्या होता है और डिपोजिशन क्या होता है। और ड्राई आइस क्या होता है, सूखी बर्फ कैसी होती है? तो ड्राई आइस आप लोगों की होती है कार्बन डाइऑक्साइड की सॉलिड फॉर्म। जी हाँ, कार्बन डाइऑक्साइड की जो सॉलिड फॉर्म होती है वो आपकी ड्राई आइस होती है। तो ड्राई आइस और आयोडीन आपके डायरेक्ट सब्लिमेशन में जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number thirteen, the phenomena of refreezing the water into ice on removing the increased pressure is called, यानी कि प्रेशर को निकाल निकाल कर, यानी जो प्रेशर बढ़ा हुआ है उसको निकाल कर वाटर को आइस में कन्वर्ट करना क्या कहलाता है? फ्रीजिंग, फ्यूजन, सब्लिमेशन या रेगुलेशन। तो जो लोग ऑप्शन नंबर ए फ्रीजिंग को चुन रहे हैं उन सभी का आंसर रॉन्ग है। फ्रीजिंग आप लोगों का टेम्परेचर को डाउन करके किया जाता है और ये फिनोमेना का नाम होता है रेगुलेशन। इसमें प्रेशर को निकाल निकाल कर यानी इंक्रीज प्रेशर को रिमूव करके वाटर की आइस बनाई जाती है, इस फिनोमेना को हम रेगुलेशन बोलते हैं। और फ्यूजन आपको पता ही है, वाटर आइस से वाटर में कन्वर्ट कर देना, और सब्लिमेशन आपको पता है आइस से डायरेक्ट गैस में चले जाना। I hope आपको सारे पॉइंट्स क्लियर हो रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number fourteen, the value of molar heat capacity at constant temperature is. तो मोलर हीट कैपेसिटी क्या है, तो ये तो आपको पता होना चाहिए।
तो जो लोग ये सोच रहे हैं मोलर हीट कैपेसिटी क्या है, तो वो गलत सोच रहे हैं। तो मोलर हीट कैपेसिटी क्या है? Specific heat of gas. और अगर आप लोग इस चीज़ को भी भूल जाओ, डायरेक्ट अगर आपके दिमाग में स्पेसिफिक हीट आ जाता है गैस को छोड़कर, तब भी आप लोगों का काम बन जाएगा, क्योंकि जो सी होती है वह आपकी होती है क्यू ओवर एम, यहाँ पर ये गैस है तो एन आ जाएगा, एन डेल्टा टी। और जब आपका चेंज इन टेम्परेचर जीरो हो गया and something upon zero is equal to what, infinity, यानी कि अनंत, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number fifteen, the latent heat of vaporization of substance is always, यानी कि किसी पदार्थ की बाष्पीकरण की अव्यक्त ऊष्मा या गुप्त ऊष्मा सदैव रहती है, ज़्यादा या कम। तो लिक्विड से गैस में कन्वर्ट करने के लिए ज़्यादा हीट लगती है इन कंपैरिजन टू सॉलिड से लिक्विड में लाने में। तो इसलिए हमेशा लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन ज़्यादा होगी लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन से। क्लियर है? यानी कि ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट होगा, greater than its latent heat of fusion. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने question number sixteen, which of the following is used as a coolant in automobile radiator as well as heater in hot water wax. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, तो आप लोग देखते हुए आ रहे हो। क्या ले जाते हैं हम लोग? वाटर को। तो वाटर आप लोगों का यूज़ किया जाता है रेडिएटर में, और रेडिएटर क्या होता है, जो आप लोगों ने देखा होगा जो इंजन होता है उसमें जब पहले पानी डालते थे, आजकल तो कूलेंट आ रहे हैं जिसकी वजह से वाटर आपको ज़रूरत नहीं होती है, वाटर की आपको ज़रूरत नहीं होती है बार बार। लेकिन पहले क्या था, वाटर आपको डालना पड़ता था कुछ दूरी तय करने के बाद, जिससे कि इंजन ठंडा हो सके। तो वाटर का यूज़ किया जाता है कूलेंट के तौर पर ऑटोमोबाइल रेडिएटर में। और लास्ट क्वेश्चन, इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना होगा, और इस क्वेश्चन का जवाब जिसने भी दे दिया उसको ये लेक्चर समझ में आ चुका है। A quantity of heat required to change the unit mass of a solid substance from solid state to liquid state while the temperature remain constant is known as। तो उसको हम क्या बोलते हैं? ये बिल्कुल आपका एक डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन है जो कि किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। जिसने ध्यान से देखा कॉन्सेप्ट उसका तो नहीं गलत होगा।
बाकी चांसेस इसमें बहुत हैं गलत होने के। तो चलिए अब हम लोग डिस्कस करेंगे पिछली वीडियो में पूछे गए क्वेश्चंस को। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन पूछा गया था, maximum density of H two O is at the temperature. तो एच टू ओ क्या है? वाटर है, और वाटर की मैक्सिमम डेंसिटी किस, कितने टेम्परेचर पर रहती है? फोर डिग्री सेल्सियस पे। तो यहाँ से बस आपको क्या करना है, अब आपको इसको कन्वर्ट कर देना है फ़ारेनहाइट में, और यहाँ पर थ्री नाइन्टी टू लिख गया था जो कि मिस्टेक था, लेकिन आप लोगों ने आंसर सही दिए thirty nine point two Fahrenheit. तो सिंपल सा है, C over hundred equals to F minus thirty two over one eighty, zero से जीरो कैंसिल, और अब आपको सी की वैल्यू फोर है, four over ten multiplication eighteen equals to F minus thirty two. तो जब आप लोग इसे कैलकुलेट करोगे तब आपके पास आंसर आएगा thirty nine point two Fahrenheit. तो ये आंसर सभी ने करेक्ट दिया, कुछ स्टूडेंट हैं जिन्होंने अभी भी गलत आंसर दिया है। तो इस तरीके से नहीं चलेगा, बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन है ये, तो किसी के नहीं गलत होने चाहिए, लेकिन फिर भी गलत हो रहे हैं तो आप इसके लिए खुद जिम्मेदार हैं। I hope आप सभी को ये लेक्चर समझ में आया होगा, पसंद आया होगा। काफ़ी लंबा लेक्चर आया है और जिन लोगों ने पूरा देखा है please comment करके ज़रूर बताइए। गर्मी में काफ़ी मेहनत लगती है। और जिन लोगों ने अभी तक LearnWay चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो रेड बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, सपोर्ट कीजिए जितना आप लोग कर सकते हो। और अगर अभी तक आप लोगों ने पीडीएफ के लिए LearnWay ऑफिशियल ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो डाउनलोड कर सकते हो, और प्रैक्टिस के लिए आप लोग डाउनलोड कर सकते हो LearnWay online test app को। सब कुछ अभी फ्री है। तो मिलते हैं इसी प्रकार से इसके नेक्स्ट पार्ट में, जो कि आपका होगा वेडनेसडे को। और आज हमें फीडबैक चाहिए तो प्लीज़ फीडबैक ज़रूर दे के जाइए, क्या आपको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा है। जो भी प्रॉब्लम है आज आप खुलकर बताइए। क्या आप लोग वीडियोस को डाउनलोड करके देखते हो? अगर आप लोग ऐसा करते हो तो प्लीज़ मत कीजिए, बाकी आप खुद समझदार हो। तो चलिए मिलते हैं इसी प्रकार से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए घर पे रहिए, सेफ रहिए। Thank you.